हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल digitechgyan में। तो फाइनली nd क्लास का जो रिज़ल्ट है वो भी डिक्लेयर कर दिया गया है मेरिटोरियस स्कूल में। तो मेरिटोरियस स्कूल में जिन्होंने nd क्लास में एडमिशन लेनी है उनका भी रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। तो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट है इस रिज़ल्ट की वेट कर रहे थे कि कब जो nd क्लास का रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर किया जाए। तो इसके लिए जो पब्लिक नोटिस है वो जारी कर दिया गया है। तो इस पब्लिक नोटिस में आप देख सकते हैं कि मेरिटोरियस सोसाइटी की तरफ से जो पब्लिक नोटिस जारी किया गया था तो उसमें तलवाड़ा स्कूल, क्योंकि जो nd क्लास है वो सिर्फ तलवाड़ा मेरिटोरियस स्कूल है उसमें ही एडमिशन होती है, तो वहाँ पर टोटल जो है वो पचास सीटें हैं। तो जो पैंतीस सीटें हैं वो ओपन कैटेगरी की हैं, पाँच सीटें जो हैं वो फिजिकली डिसेबल्ड स्टूडेंट्स के लिए हैं और जो दस सीटें हैं वो वुमेन हेडेड हाउस होल्ड के लिए हैं। तो इनका जो एग्ज़ाम है वो ग्यारह जुलाई को लिया गया था, तो जिसके आधार पर जो Merit List है वो तैयार कर दी गई है वो और अटैच भी कर दी गई है, साथ में Merit List भी आपको मैं दिखा देता हूँ। तो इसके बाद इन स्टूडेंट्स को सूचित किया जाता है कि वो अट्ठाईस जुलाई को सुबह नौ बजे मेरिटोरियस स्कूल तलवाड़ा में Counselling के लिए अपनी जो हाज़िरी है वो यकीनी बनाएंगे। तो जिन उम्मीदवार की Counselling के लिए बुलाया गया है वो उम्मीदवार अपने पास साथ आठवीं कक्षा का जो पास सर्टिफिकेट है और जो भी दो documents हैं उनकी ओरिजिनल और फोटोकॉपी ज़रूर साथ में लेके जाइएगा। तो जिन कैंडिडेट्स ने अलग फिजिकली डिसेबल्ड या वुमेन हाउस होल्ड में अप्लाई किया है वो अपनी कैटेगरी के साथ संबंधित ओरिजिनल जो सर्टिफिकेट हैं या फ़ोटो कॉपीज़ जो हैं वो साथ में अपने लेके आएंगे। अगर उनके साथ संबंधित कैटेगरी के दस्तावेज़ नहीं होंगे तो उस स्थिति में कैटेगरी में नहीं उनको विचार किया जाएगा। तो इसके जो परीक्षा में उनके प्राप्त जो भी नंबर हैं वो मेरिट के अनुसार ही होने चाहिए। इसके अलावा जो स्टूडेंट्स Counselling में बुलाए जाएंगे उसका मतलब ये नहीं है कि वो दाखिले के लिए सुनिश्चित हैं या फिर वो दाखिले के लिए एलिजिबल हैं। केवल एलिजिबल कैंडिडेट को ही परीक्षा में जो मेरिट में आए हैं या ज़्यादा मेरिट वाले हैं उनको एडमिट किया जाएगा। इसके अलावा Counselling जब ख़त्म हो जाएगी, मतलब कि जब पचास सीटें कंप्लीट हो जाएंगी तो Counselling को बंद कर दिया जाएगा। तो मतलब ये है कि टोटल जो है वो सिर्फ पचास स्टूडेंट ही जो है वो स्कूल में मेरिटोरियस स्कूल तलवाड़ा में रखे जाएंगे। तो अब मैं आपको इसकी जो Merit List है वो दिखा देता हूँ। तो अभी आप यहाँ पर इसकी जो Merit List है वो दे सकते हैं। अगर आपको इसकी Merit List चाहिए या फिर जो लेटर है वो चाहिए तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से इस लिस्ट को जो है वो देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट बताइए, स्टूडेंट का नाम है, फादर नेम है, mother name, date of birth है, एग्ज़ाम रोल नंबर कौन सा है, आठवीं का रोल नंबर क्या है, कितने नंबर आए हैं और यहाँ पर आप किस कैटेगरी में एलिजिबल हैं वो यहाँ पर सारी चीज़ें बताई गई हैं। तो यहाँ पर सीरियल नंबर बताए गए हैं और यहाँ पर जो भी आपके मेरिट नंबर आए हैं वो बताए गए हैं। तो टोटल यहाँ पर जो पचास स्टूडेंट है, सिर्फ पचास स्टूडेंट की ही यहाँ पर जो लिस्ट है वो दी गई है। तो पचास स्टूडेंट जो है वो सिलेक्ट किए गए हैं। तो पचास स्टूडेंट को तलवाड़ा स्कूल में Counselling के लिए बुलाया गया है। तो यहाँ पर आपने लेटर में देखा होगा कि वहाँ पर 28 जुलाई लिखा गया है। तो 28 जुलाई को तो Counselling नहीं थी, अब इसके लिए हो सकता है रिवाइज लेटर जारी की जाए और अब आपको उनतीस जुलाई को Counselling में जाना पड़ सकता है। बट इस लेटर में 28 जुलाई लिखा है, बट जब रिवाइज लेटर आएगी उसमें क्या डेट होगी वो देखना होगा। तो फिलहाल आपकी जो Merit List है वो जारी हो चुकी है। तो मेरी तरफ से सभी को कंग्रेचुलेशन हैं जो स्टूडेंट इन Merit List में आ चुके हैं या जो सिलेक्ट हो चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में यही अपडेट है। मिलेंगे इसी तरह की और भी नई अपडेट के साथ नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय।